जय हिंद, Future Of India और आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं हिमांशु कुमार। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं आज Biogen pharma कंपनी के बारे में। इसका पूरा नाम है Biogen Pharmachem इंडस्ट्रीज लिमिटेड। नाम में फार्माकेम लगा है तो बहुत से लोग ऐसा समझते हैं कि फार्मा सेक्टर से बिलोंग करती है, दवा वगैरह बनाती है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। ये कंपनी फार्मा सेक्टर से बिलोंग नहीं करती है, बल्कि एक कंपनी का जो बिजनेस है ट्रेडिंग का बिजनेस है। ये ट्रेडिंग करती है शेयर, सिक्योरिटीज एंड कमोडिटीज में। जैसे हम लोग किसी कंपनी के शेयर बाई करते हैं और जब मुनाफा होता है तो बेच देते हैं, उसी तरीके का काम ये कंपनी भी करती है। लेकिन चूंकि ये कंपनी है तो यही काम ये काफ़ी बड़े पैमाने पर करती है और बहुत संभव है कि दूसरे व्यक्तियों के लिए भी करती है। जैसे आप यदि Share Market में नया है, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि किस कंपनी में पैसा लगाएं। जैसे म्यूचुअल फंड जो काम करते हैं उसको उसके पास फंड मैनेजर होते हैं और वो अपने दिमाग से अलग अलग कंपनियों में पैसा लगाते हैं और लोगों को कमा कर देते हैं। ठीक उसी तरीके से ये काम करती है कंपनी Biogen Pharmachem इंडस्ट्रीज लिमिटेड। तकरीबन इसका पचपन करोड़ का आसपास मार्केट कैप है और शेयर प्राइस देखेंगे तो चौरासी पचासी पैसा के आसपास चल रहा है। इन दिनों इसका शेयर प्राइस ग्रीन ग्रीन में इसलिए दिख रहा है क्योंकि अभी ये अपर सर्किट में चल रहा है। ज़्यादातर ये स्टॉक लोअर सर्किट में रहता है। लोअर सर्किट में जब होता है तो आप इस इस कंपनी के या किसी भी कंपनी के शेयर, कोई भी स्टॉक जब लोअर सर्किट में रहता है तो आप बेच नहीं सकते और जब अपर सर्किट में होता है तो आप उसको खरीद नहीं सकते। तो ये मुश्किल ज़्यादातर Penny Stock के साथ होता है। तो अभी अपर सर्किट में तो बहुत से लोग इस कंपनी के शेयर को बाई करना चाह रहे होंगे क्योंकि अभी ये सही वैल्यूएशन पर मिल रहा है, लेकिन अभी नहीं खरीद सकते हैं, आपको लोअर सर्किट में लगने का इंतजार करना होगा। मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि आपको इस कंपनी के शेयर बाई करने भी चाहिए या नहीं। देखिए, इसके 2008 के पहले तक ये स्टॉक काफ़ी अच्छा काम कर रहा था, लेकिन 2008 में जब मार्केट क्रैश हुआ, लेहमन ब्रदर्स का क्राइसिस आया, उसके बाद से ये स्टॉक डाउन जाने लगा और काफ़ी दिनों तक डाउन ही रहा। अभी भी तो डाउन ही है, कोई उठा नहीं। 2008 के बाद से देखेंगे तो इस साल जनवरी में इसने तकरीबन एक रुपया पचासी पैसा का हाई लगाया था। एक रुपया पचासी पैसा का हाई लगाने के बाद जनवरी के बाद से देखेंगे तो स्टॉक ज़्यादातर फिर लोअर सर्किट में ही रहा और लोअर सर्किट में रह के प्राइस कम होते होते अभी देखेंगे तो पचासी पैसा के आसपास आ गया है। और अभी ये स्टॉक कंसोलिडेशन रेंज में है। तो आपको पता है कि जब कोई स्टॉक कंसोलिडेट करने लगता है तो उसमें तेज़ी आना फिर संभव नहीं होता है जब तक कि कंसोलिडेशन रेंज में है। कंसोलिडेशन से बाहर कब निकलेगा? जब इसके शेयर प्राइस में सॉरी इसके फंडामेंटल में फिर से सुधार होने को देखने को मिले। इस साल जनवरी में जो इसने एक रुपये पचासी पैसा का हाई लगाया था वो इसलिए लगाया था क्योंकि पिछले दो तीन क्वार्टर में काफ़ी अच्छा इस कंपनी का रिजल्ट आया था। क्वार्टर का क्वार्टरली रिजल्ट आने का मतलब यह हुआ कि कंपनी की कमाई ज़्यादा हुई थी, कंपनी का प्रॉफिट ज़्यादा हुए थे, कंपनी के फंडामेंटल में सुधार होते हुए दिखे थे। अभी इसके जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है इस स्टॉक का वो है जीरो पॉइंट पाँच एक, यानी कि इक्यावन पैसा के आसपास। यदि इक्यावन पैसा के नीचे चला जाता है तब तो काफ़ी बुरी सिचुएशन आ जाएगी इस स्टॉक के लिए भी और इसके जो निवेशक हैं उनके लिए भी। हालांकि कुछ अच्छी बातें भी हैं, उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन जब हम फंडामेंटली इस, इस कंपनी को देखते हैं तो पाते हैं कि इसका जो शेयर प्राइस है अभी भी बुक वैल्यू से ऊपर है, जो कि एक पॉजिटिव साइन होता है किसी कंपनी के बेहतरी के लिए। हालांकि कुछ ज़्यादा ऊपर नहीं है, बुक वैल्यू सिर्फ है तिरासी पैसा और अभी स्टॉक चल रहा है पचासी पैसा के आसपास, सिर्फ पॉइंट दो पैसे के फ़र्क है। हो सकता है कि यदि लोअर सर्किट लग गया तो ये तिरासी पैसा जो इसका बुक वैल्यू है उसके नीचे भी चला जाए। हालांकि इसका रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड दोनों निगेटिव में है, जो कि नहीं होना चाहिए था। ये एक अच्छी बात है कि इसके ऊपर कर्जा नहीं है, बिल्कुल डेब्ट फ्री कंपनी है। लेकिन आपको ये समझना होगा कि कंपनी कोई व्यापार तो करती नहीं है, कोई चीज़ बनाती नहीं है या उसको बेचती नहीं है, तो जाहिर सी बात है इसकी जब चीज़ की खरीद फरोख्त नहीं करती है, यानी कोई बिजनेस नहीं करती है, तो इसके ऊपर कर्जा लोन वगैरह तो उतना रहेगा नहीं। तो एकदम डेब्ट फ्री कंपनी है, लेकिन इसके पास रिजर्व भी नहीं है, फ्री कैश फ्लो नहीं है, वो भी माइनस में है। यदि बात करें इस बार इसके जो क्वार्टर के नंबर आए हैं, यानी कि जो सितंबर क्वार्टर का रिजल्ट आया उसमें इसने कैसा परफॉर्मेंस किया है, तो परफॉर्मेंस मिली जुली वाली रही है, क्योंकि जहां एक तरफ इसकी कमाई कम हुई है उसके बावजूद इसका प्रॉफिट बढ़ा है। क्वार्टर टू में कंपनी की टोटल कमाई हुई है सिर्फ छत्तीस लाख रुपए, जबकि यही पिछले क्वार्टर में यानी कि क्वार्टर वन में इसका टोटल कमाई हुआ था दो करोड़ अड़तालीस लाख रुपया। आप देख सकते हैं दो करोड़ अड़तालीस लाख से कम होकर सीधे छत्तीस लाख पर आ गया है। कितनी भारी गिरावट हुई है इसके सेल्स में, सेल्स में कमी आई है, इसी वजह से इसकी कमाई कम हुई है। हालांकि इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जरूर बढ़ा है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन पहले निगेटिव में था जो बढ़कर तैंतीस पॉइंट तीन तीन परसेंट हो गया है। इसी की वजह से इसका प्रॉफिट भी शानदार हुआ है। जहां क्वार्टर वन में इस कंपनी का प्रॉफिट, हालांकि क्वार्टर वन में इसकी कमाई ज़्यादा हुई थी लेकिन उसके बावजूद प्रॉफिट नहीं हुआ था, लॉस में थी, एक लाख का लॉस था, लेकिन अभी उस लॉस को रिकवर करके कंपनी तेरह लाख के प्रॉफिट में आ गई है क्वार्टर टू में। तो ये एक अच्छा साइन है। लेकिन ऐसा अगर दो तीन चार क्वार्टर तक फिक्स बना रहे, धीरे धीरे क्वार्टरली रिजल्ट में, हर क्वार्टर के रिजल्ट में इसका प्रॉफिट बढ़ता रहे, तब फंडामेंटल को बेहतर होते हुए कहा जाएगा और उसके बाद इसके जो माली हालत है वो उसमें सुधार होते हुए दिखेगा, यानी कि शेयर प्राइस में बढ़ोतरी होते हुए दिखेगी। देखिए इस स्टॉक में प्रमोटर्स बिल्कुल नहीं है, क्योंकि Penny Stock में सामान्यतः प्रमोटर्स होते भी नहीं है, तो ये कोई बड़ा इशू नहीं है, जहाँ पूरा शेयर इसका पब्लिक के पास ही पड़ा हुआ है। लेकिन कुछ अच्छे अच्छी बातें भी इस स्टॉक के बारे में, जैसे इस स्टॉक में कोई फ्लैग निशान नहीं है, यानी कि कोई अभी ये स्टॉक ए एस एम या जी एस एम लिस्ट में नहीं है। सामान्यतः जो Penny Stock होते हैं वो सेबी की निगरानी में होते हैं, लेकिन ये इस स्टॉक में ऐसा कुछ नहीं है। और अभी देखेंगे तो ये एक अच्छा समय है कंसिडर करने के लिए कि इस स्टॉक को बाई किया जा सकता है नहीं, तो आप इस पर ज़रूर सोच विचार कीजिएगा। हालांकि मेरा सजेशन ये रहेगा कि इसमें एक कम अमाउंट आप लगा सकते हैं अगर रिस्क लेना चाहते हैं तब, रिस्क नहीं लेना चाहते तो Penny Stock से तो आप बिल्कुल दूर ही रहिए। उम्मीद करता हूँ मेरी बातों को आप समझ पा रहे होंगे। मन में कोई भी कन्फ्यूजन या सवाल है तो मुझसे comment में जरूर पूछिए। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे आप Instagram पे फॉलो कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।